Hello everyone, welcome back to my channel that is English field. तो आपने थंबनेल पे देख ही लिया होगा, वीडियो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि आज हो सकता है आपके सारे कन्फ्यूजन भी क्लियर हो जाएं और आप अपनी प्रिपरेशन पे बहुत अच्छे से ध्यान दे पाएँ। पहला क्वेश्चन आपका ये है कि TGT PGT 2021 भर्ती रद्द होगी। बहुत सारे ऐसे यूट्यूब पे र्यूमर्स भी चल रहे हैं, बहुत सारे वीडियोस भी ऐसे हैं, आपकी गलती नहीं है, ऐसी न्यूज़ आपके सामने आ जाती है, लेकिन मेरा कहना यही है कि थोड़ा सा अपने मेंटल लेवल का भी यूज़ करिए, जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग अपनी जो भी पॉसिबिलिटीज़ हैं उसको बनाने की आपको कोशिश करनी चाहिए। TGT PGT की भर्ती रद्द बिल्कुल नहीं होगी, पहली बात। दूसरी बात यह है कि एग्ज़ाम अगस्त में होगा या फिर नहीं होगा। तो देखिए, as I told you in my previous video also कि होगा या नहीं होगा या फिर किस डेट को होगा, इसके लिए परेशान होने से अच्छा आप प्रिपरेशन पे फोकस करें। फिर भी हमारे मन में ये आता है क्योंकि हम ऐसे वीडियोस देख लेते हैं, तो आप अपनी प्रिपरेशन टेंथ अगस्त के हिसाब से करिए। पंद्रह आपको डेडलाइन मिली है, अभी तो यही खबर है, इसको मैं प्रूव कर सकती हूँ मेरे ही एक स्टेटमेंट से। अभी कमेंट सेक्शन में आप जाके देखिए, जब ये डेट मैंने अनाउंस की थी, जब ये प्रेस में आया था, रिलीज़ हुई थी ये डेट की फिफ्टींथ अगस्त से पहले आपकी भर्ती ये सॉरी एग्ज़ाम आपका होगा, तो कितने सारे ऐसे कमेंट थे कि नहीं अभी नहीं होनी चाहिए, नवंबर में होनी चाहिए, नवंबर नहीं दिसंबर में होनी चाहिए। I am sorry for that, please आप लोग माइंड मत करना जिसने भी ये कमेंट किया था। I am just trying to clear things. तो जब सोचिए आपकी प्रिपरेशन उस टाइम पे भी नहीं थी, सिर्फ आप प्रिपरेशन की वजह से कह रहे थे कि अभी नहीं तब होनी चाहिए, तब नहीं तब होनी चाहिए, वो किस लिए? सिर्फ इसलिए क्योंकि आपने कहीं ना कहीं टाइम को सीरियसली नहीं लिया, इसीलिए आपकी ऐसी सोच बनी। अब मान लीजिए अचानक से अगर एग्ज़ाम हो ही जाएगा, तब फिर आप क्या करेंगे? तब भी तो आपको यही होगा कि नहीं हमारी तो अभी तैयारी ही नहीं है। इसलिए मैं हमेशा आपको बोलती हूँ कि be positive and present situation को लेकर चलिए। डेडलाइन आपको जब मिली है पंद्रह अगस्त से पहले की, तो क्यों ना आप टेंथ अगस्त तक अपना सिलेबस कंप्लीट कर लो। भाई जब आपने गोल अपना सेट कर रखा है कि आपको टीचर ही बनना है, तो फिर उसको सीरियसली लो ना आप। और अगर आप टेंथ अगस्त तक कर लेते हो तो इसमें आपकी कोई बुराई नहीं है, कहीं से आपको ये हार्मफुल नहीं होगा। डेट अगर थोड़ी आगे भी आती है तो आपका रिवीजन अच्छे से हो जाएगा। तो हर तरीके से आप तो प्लस में ही हो, लेकिन अगर आप प्रिपरेशन नहीं करते हो, इन रूमर्स पे जाते हो, तब आप लॉस में हो। तो अब आप खुद सोच लीजिए कि आपको प्लस में रहना है या फिर आपको लॉस में जाना है। I think you all are mature enough to take your decisions because you are going to crack a competition exam. तो इतना आपको समझ में आना चाहिए। बाकी रही डेट की जो अटकलें हैं, तो देखिए हो सकता है फिफ्टींथ अगस्त से पहले हो जाए, बाकी सितंबर फर्स्ट वीक से आगे ये एग्ज़ाम नहीं जा सकता है, इस चीज़ के लिए आप श्योर रहिए। क्या और पद जुड़ेंगे, तदर्थों का क्या मामला है? ये न्यूज़ है कि तदर्थ शिक्षक कोर्ट चले गए हैं। बिल्कुल, कई लोग कहते हैं कि तदर्थ शिक्षक क्या होते हैं, तो जैसे कि आपने देखा होगा प्राइमरी में शिक्षा मित्र थे जो संविदा पे पहले से काम करते चले आ रहे हैं, उसी तरीके से माध्यमिक आयोग की तरफ से ये तदर्थ शिक्षक होते हैं।
तो ये लोग पहले से कार्यरत हैं संविदा पे। अब इसमें कुछ नहीं होगा, बस यही होगा कि इनकी अलग से सीटें वहाँ पे फिक्स कर दी जाएगी, अलग से और सीटें ऐड होगी। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है। बाकी जो भी कोर्ट की अपडेट होगी वो आपके सामने आ जाएगी और राज्य सरकार को ही इसका फैसला भी लेना है, कोर्ट भी यही बोलेगा। और इसका एक ही सोल्यूशन है कि सीटें उनकी और फिक्स हो जाएं, उसमें भी आपका लॉस नहीं है, इसलिए क्योंकि इनको वेटेज तो मिलता है, लेकिन उस वेटेज को ऐड करके भी अगर इनका स्कोर जो रहता है और उससे ज़्यादा आप स्कोर कर लेते हैं तो आप प्लस में रहे, आपको सीट्स भी एक्स्ट्रा मिल गई। क्योंकि देखिए जब सीटें और ऐड होगी तो कंपटीशन में अगर आप अच्छे से तैयारी करते हो तो आप उनसे प्लस में रहोगे, बिकॉज वो इतनी रेगुलरिटी में नहीं है जितना अच्छा आप परफॉर्म कर सकते हैं। तो विश्वास तो आपको खुद पे रखना है, सारी चीज़ें, सारा दारोमदार जो है वो आपकी प्रिपरेशन पे ही डिपेंड करता है। तो सीटें और बढ़ेंगी, इसकी अपडेट भी आपको वीडियो के थ्रू प्रोवाइड की जाएगी श्योरली। अब कंफ्यूजन है कि हम एग्ज़ाम की तैयारी करें या नहीं करें, ये हो जाएगा या वो हो जाएगा, तो देखिए ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है। So it's better that you should focus on your preparation. ये किसी तरीके का कोई सजेशन नहीं है, कोई उपदेश नहीं है, क्योंकि कई लोग नेगेटिव कमेंट करके चले जाते हैं। सो मैं उस पर यही बोलूँगी कि अगर आपको अच्छा लगता है तो आप देखिए, नहीं लगता है तो आप मत देखिए। वैसे भी जब कुछ अच्छी चीज़ होती है तो उसको क्रिटिसाइज़ करने वाले ज़्यादा होते हैं और उस कमेंट को पढ़ के उससे जितने भी लोग इफेक्टिव होते हैं वो और भी ज़्यादा हो जाते हैं। इसलिए मेरा कहना यही है, खुद भी नेगेटिविटी से दूर रहिए और प्लीज़ नेगेटिव बातें बिल्कुल ना फैलाइए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये किसी का सिलेक्शन रोक सकता है। कोई बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर रहा है और आप ऐसे नेगेटिव कमेंट और र्यूमर्स अगर फैलाते हैं तो ये बहुत ही गलत बात है। इसलिए ना आप कमेंट सेक्शन में करिए, ना ही ऐसे वीडियोज़ क्रिएट करिए। So you should be positive towards your goal. आप अपनी प्रिपरेशन अगस्त में करिए, अगर आगे डेट आती है तो भी आप प्लस में हैं और नहीं आती है तो भी आप प्लस में ही रहेंगे। एग्जाम आपका होगा और बिल्कुल होगा। बाकी जो भी अपडेट होगी आपको वीडियो के थ्रू मिल जाएगी। So I just pray to God that you all fulfil your dreams. Thank you so much for watching and giving your precious time. Then also if you have any of the confusion or you have any question, you can always leave in comment box. Whenever I'll see, I'll reply your questions. Thank you.